भोपाल, Bhajpa द्वारा उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करते ही बगावती सुर उठने लगे। Ratlam जिले के जावरा विधानसभा के वर्तमान विधायक डॉक्टर राजेंद्र पांडे की उम्मीदवारी से नाराज नगर परिषद के अध्यक्ष Shyambihari patel ने निर्दलीय चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है। वहीं दो दो मौजूदा विधायक ने पैसे देकर टिकट बेचने का आरोप भी लगाया है। एमपी कांग्रेस ने अपने आधिकारिक ट्विटर से एक वीडियो पोस्ट किया। इसके साथ ही लिखा कि Bhajpa विधायक का खुलासा। Ratlam ग्रामीण के वर्तमान भाजपा विधायक Mathura lal damra ने Bhajpa पर आरोप लगाते हुए कहा कि Bhajpa ने डेढ़ करोड़ रुपए लेकर दिलीप मकवाना को Ratlam ग्रामीण सीट का टिकट बेचा है। Bhajpa के चरित्र का चित्रण करता वास्तविक चित्र। वहीं दिग्गज नेता Digvijay singh ने भी ट्वीट किया। पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay singh ने एक लिंक ट्वीट किया है जो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। चार बार के पूर्व भाजपा विधायक Ramesh saxsena इस वीडियो में कहते नजर आ रहे हैं कि बीजेपी टिकट इस बार 10 से 15 करोड़ में बिकेगा। वीडियो में Ramesh saxsena कह रहे हैं कि पार्टी में टिकट की बोली लग रही है और यह बोली 10 करोड़ से शुरू हो रही है। उन्होंने तो वीडियो में अमित शाह पर भी सवाल खड़े किए हैं। वीडियो में वह कह रहे हैं कि सिर्फ शिवराज ने तय नहीं किया, अमित शाह की टीम का निष्कर्ष है। 116 सीटों में सरकार बन जाती है। 150 टिकट ऐसे लोगों को देते हैं जो दमदारी से जीत रहे हैं। बाकी 80 सीट ऐसे दिए जाते हैं जिनका पैसा पार्टी फंड में चला जाए।